जय हिंद। आज हम सॉल्व करेंगे JEE MAIN 2022 में जुलाई में आने वाला एक क्वेश्चन, और एक क्वेश्चन है बेस्ड spring के ऊपर। तो यहाँ पर spring के ऊपर जो है दो मास अटैच्ड है spring के साइड में और इनको एक कांस्टेंट velocity इंपार्ट करी जाती है, और spring का spring फोर्स भी हमें गिवन है और ब्लॉक्स के मासेस भी गिवन है। आपसे ये पूछा गया है कि जब ये spring एलोंगेट होंगे तो एक maximum elongation अचीव होगी, यानी एक वो वैल्यू जब वहाँ पे जाके velocity ज़ीरो हो जाएंगी तो वो एक maximum elongation होगी, वो आपको फाइंड करना है। यहाँ पे डायरेक्टली इस क्वेश्चन को सॉल्व किया जा सकता है यूजिंग कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी। हमें क्या देखना होगा कि इनिशियल जो हमने kinetic energy प्रोवाइड करी थी, बाद में ये रुकेगा तब जब ये kinetic energy बिल्कुल बराबर हो जाएगी spring की पोटेंशियल एनर्जी के, और इस कंडीशन से हम मैक्सिमम एक्सटेंशन निकाल सकते हैं। तो फॉर एग्जांपल अगर मैं सॉल्यूशन को कुछ इस तरीके से स्टार्ट करता हूँ कि ये रहे हमारे दो मासेस, जनरलाइज पहले हम सॉल्यूशन को बनाएंगे फिर हम वैल्यूज पुट कर लेंगे। तो ये इनिशियल कंडीशन थी, दोनों मास इक्विवेलेंट थे, आपने एक पर्टिकुलर velocity इंपार्ट करी है, देन ये एक्सटेंड हो गए हैं। तो आप देख सकते हैं अब spring को थोड़ा सा हम एक्सटेंडेड फॉर्मेट में बना देंगे। अब इस केस में देखिए इनिशियली क्या था, जो एक्सटेंशन थी वो ज़ीरो थी और बाद में जो है यहाँ पे टोटल ये जितना दोनों तरफ से खिंचा होगा तो हम उस एक्सटेंशन को एक्स एम मान लेते हैं। ये एक्सटेंशन या ये elongation हमसे पूछी गई है। तो हम जानते हैं यहाँ पर क्या हुआ होगा कि kinetic energy, kinetic energy of the masses, of the masses is converted into, is converted into potential energy of spring. तो देखिए यहाँ पे मासेस क्योंकि दो हैं तो kinetic energy के टर्म भी दो आएंगे, यानी अब मासेस आइडेंटिकल हैं तो इस केस में two into two into half M V square हम लिखेंगे। और ये spring पोटेंशियल एनर्जी जो कि जेनरिक बहुत इजी सॉल्यूशन है, यानी आप इसको रिमेंबर कर सकते हैं इस टर्म को, हाफ के एक्स स्क्वायर, जो कि spring फोर्स जो होती है हमारी F is equal to minus K X. तो जब हम इससे वर्क डन निकालते हैं तो पोटेंशियल एनर्जी अपने आप ये रिलेशन आ जाता है। बेसिकली के एक्स का जब आप इंटीग्रेशन करेंगे तो के एक्स स्क्वायर बाय टू ही आएगा। तो वो ये एक्सप्रेशन है, ईजिली अवेलेबल है, किसी भी बुक से आप पढ़ सकते हैं। बट यहाँ पे kinetic energy कन्वर्ट हो गई पोटेंशियल एनर्जी में, दैट्स इट। तो यहाँ पे जो पोटेंशियल एनर्जी है ये खास मैक्सिमम elongation के लिए तो हमने के एक्स एम स्क्वायर लिखा है। अब बस हमें ये सॉल्व करना, देखिए टू से टू कटेगा, दैट मीन्स यहाँ पे एक्स एम जो स्क्वायर है उसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, ये टू ऊपर जाएगा, टू एम वी स्क्वायर और ये के नीचे आ जाएगा। अब हम यहाँ से स्क्वायर रूट कर देंगे दोनों तरफ, तो X M is equal to root over two M और बाय के, देखिए वी स्क्वायर भी अंदर था लेकिन उसको मैं बाहर ही रखूँगा तो वो वी आ जाएगा, क्योंकि वो स्क्वायर है तो वो वी आ सकता है। तो ये मेरा एक्स एम का जनरल एक्सप्रेशन आ गया v root over two m by k. कई बार प्रीवियस ईयर में ये क्वेश्चन इसी तरीके से पूछा गया है, यानी ये जनरल एक्सप्रेशन पूछते हैं, बट हमारे पास इस बार वैल्यूज़ हैं तो हम जानते हैं कि मास 250 ग्राम है तो वन बाय फोर के जी हो जाएगा, एंड, uh, spring कांस्टेंट जो कि spring की स्टिफनेस को डिनोट करता है वो हमें दे रखा है 2 न्यूटन पर मीटर। अब ये दो वैल्यू अगर हम डालेंगे, velocity तो v गिवन ही है, तो देखिए मैं यहाँ पे वैल्यू पुट करता हूँ, v की जगह v रहने दीजिए, 2 मास की जगह पर वन बाय फोर के जी आ जाएगा और जो k है k की जगह पर 2 आ जाएगा, तो 2 से 2 कट जाएगा और ये v और root over one by four, root over one by four का मतलब होता है वन बाय टू, तो ये आ गया आपका x m, x m is equal to one by two. तो I think option number B, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट था। तो यहाँ पे एक सिंपल सा एक लॉजिक कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी का प्रिंसिपल्स अगर आप याद रखते हैं तो ये बहुत आसानी से सॉल्व हो सकता है। You can also try this question using force analysis. ये एनर्जी एनालिसिस था, आसान होता है, डायरेक्शंस की ज़रूरत नहीं होती, लेकिन जब spring के पास हम एक velocity दे रहे हैं और वो एक समय पे जाके रुकेगा और, और spring के पास रिस्टोरिंग फोर्स भी हमें पता होती है माइनस के x, then you can also try the solution with force method, ठीक है। तो ये आपके लिए होमवर्क है। अब इसके बाद हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन में बेटा। देखिए ये भी, अ, 25 जुलाई को Evening Shift में क्वेश्चन आया था। यहाँ पर बैग है सैंड का, मिट्टी का बैग है 9.8 केजी का, जो सस्पेंडेड है एक रोप से। तो कुछ इस तरीके से कंडीशन होगी। देखिए एक बैग मैं बना लेता हूँ इस तरीके से, और इस बैग का जो वेट है वो 9.8 केजी है। एक बुलेट यहाँ से आ रही है 200 ग्राम की है, डेट मीन्स 0.2 केजी, और इस बुलेट की जो velocity है वो है 10 मीटर पर सेकंड, तो u is equal to 10 metre per second. ये जब बैग में हिट करती है तो जो है एम्बेडेड हो जाती है इसमें, ठीक है, और इसकी जो लॉस होता है कुछ kinetic energy में, ऑब्वियस सी बात है लॉस होगा ही। तो आपसे पूछा है कि वो लॉस ही बताना है आपको। तो बेसिकली ये कोलिजन का, अ, एक क्वेश्चन है। तो हम जानते हैं इस तरह के क्वेश्चन में स्टार्टिंग पॉइंट से ही we have to use conservation of momentum, because इस सिस्टम में तो हमें पता है कि क्या velocity, लेकिन जब ये एम्बेडेड हो गए तो वो कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम से ही velocity निकलेगी। तो देखिए इसे सॉल्व करते हैं, सीधा लिखता हूँ मैं using, using conservation, using conservation of momentum, using conservation of momentum तो अगर मैं कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम करता हूँ तो देखिए P initial is equal to P final. देखिए इनिशियली हमारे पास सिर्फ बुलेट है और बैग जो है वो रेस्ट में है, तो मैं अगर यहाँ पे लिखता हूँ मास ऑफ बुलेट और velocity of bullet plus mass of bag लिखने की मुझे ज़रूरत नहीं बिकॉज उसकी velocity जीरो, और यहाँ पे मैं जब दोनों जुड़ गए तो बुलेट प्लस यहाँ पे बैग दोनों का मास क्योंकि एम्बेडेड हो गया। देखिए एम्बेडेड बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है कि अंदर जाके एकदम दोनों एक ही पार्ट बन चुके हैं। एक, अ, ब्रांच भी होती है इलेक्ट्रॉनिक्स में एम्बेडेड इलेक्ट्रॉनिक्स, ठीक है, तो एम्बेडेड मतलब जड़ जाना। तो यहाँ पे दोनों मास जुड़ गए हैं बेटा, velocity अननोन है, हमें नहीं पता लगने के बाद कितनी velocity होगी, उसी लिए तो हम कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम इस्तेमाल करते हैं। Whenever a question about velocity is asked during collision तो हम ऑलवेज इम्प्लाई करते हैं कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास velocity निकालनी है तो velocity सिंपल होगी। अब मैं जेनरिक वैल्यूज डाल रहा हूँ यहाँ पे, मास ऑफ बुलेट जो थी, अ, या फिर चलो एक बार इसलिए आपके सामने लिख लेते हैं, V B divided by M V plus M B G, ठीक है। हमने पहले भी ऐसे क्वेश्चन करे हुए हैं। यहाँ पर velocity कितनी आ गई, अब देखिए बुलेट जो थी उसकी जो मास है 0.2 है और velocity 10 है, डिवाइडेड बाय, देखो इस तरह क्वेश्चन में मासेस बड़े अच्छे दिए होते हैं। देखो 9.8 और ये 200 ग्राम, 200 ग्राम मतलब 0.2 के जी, तो 9.8 प्लस 0.2 10 हो गया। तो वो आपको बड़ा सिंपल ही एक्सप्रेशन देते हैं ताकि आप इसे कर सकें। Velocity is equal to 0.2 metre per second, तो ये आपकी velocity आ गई। अब देखिए आपके पास velocity आ गई है, अ, दूसरे, जब ये ऑब्जेक्ट जो है एक दूसरे के अंदर एम्बेडेड हो गई हैं। अब आपसे पूछा है kinetic energy का लॉस बताना है, तो kinetic energy का लॉस का मतलब है आपको यहाँ पे मैं सीधा लिखता हूँ loss in kinetic energy. Loss in kinetic energy, loss का मतलब क्या होगा कि फाइनल में वो कम हो जाए और इनिशियली वो ज़्यादा हो। तो अगर हम के इनिशियल माइनस के फाइनल करें तो हमें लॉस मिल जाएगा, kinetic energy initial minus kinetic energy final. अब देखो आपको पता है बेटा इनिशियली सिर्फ बुलेट थी तो half M V bullet B का स्क्वायर माइनस बाद में दोनों ऑब्जेक्ट जुड़ गई हैं तो bullet plus bullet plus bag, और इनकी जो velocity हमने निकाली थी ये एक्सप्रेशन हमें करना है, तो बस अब वैल्यू डालेंगे। हाफ बुलेट का था 0.2 और उसकी velocity इनिशियल हमारे पास 10 थी, तो 10 का स्क्वायर जो होता है मैं दो बार 10 लिख देता हूँ, माइनस इधर करूँगा हाफ, दोनों का जो मास था अभी हमने देखा था जोड़ के 10 आता है, और velocity भी हमने निकाली है यहाँ पे उस पूरे सिस्टम की जब ये एम्बेडेड हो गया है 0.2, तो यहाँ पे स्क्वायर है तो 0.2 इंटू 0.2। अब ये टोटली आपकी सॉल्विंग के ऊपर है, तो देखिए मैं यहाँ पे ऐसे करता हूँ, यहाँ पे 10 आया, 10 से 10 कट गया और ये वाले 2 से 2 कट गया, तो बेसिकली यहाँ पे आ गया 10, ये वाला एक्सप्रेशन तो 10 आ गया। अब इधर चलते हैं, इधर भी टेन आया, इधर भी टेन आया, टेन टेन हो गया हमारे पास, ये टेन कट गया, ये टू कट गया। अब ये two divided by ten basically zero point two ही है, तो ten minus zero point two ये होता है बेसिकली, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ टेन में से नाइन पॉइंट एट जूल। तो ये आपका लॉस आया और देखिए ऑप्शन नंबर बी भी यही रिप्रेजेंट करता है। तो इस तरीके से आप देखिए कि ज़्यादातर क्वेश्चन WORK ENERGY के जो है conservation of momentum, conservation of energy, इसी के ऊपर बेस्ड होते हैं। WORK ENERGY भी इसी का कॉन्सिक्वेंस है, वो कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी ही है। तो आप इन छोटे-छोटे प्रिंसिपल्स को लगा के बहुत आसानी से क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। चलिए अब अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ये, देखिए आपको पास, आपके पास मास है, velocity है और आपसे वर्क डन पूछा गया है। तो हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, हमारे पास दो अप्रोच रहेंगे इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। पहली बात बेटा velocity, ये आ, कुछ बच्चे इस एक्सप्रेशन को देख के सोचते हैं कि जैसे काइनेमेटिक्स में ऐसा कोई एक्सप्रेशन दिखता है हम डिवाइड करके एक्सेलेरेशन निकाल लेते हैं, लेकिन ध्यान रखना एक्सेलेरेशन एज इट इज़ नहीं निकाल सकते बिकॉज ये velocity displacement डिपेंडेंट है। अगर टाइम डिपेंडेंट इक्वेशन होती है कि टाइम के साथ, then D V by D T आप कर सकते थे आसानी से। तो पहला मेथड जो रहेगा वो इन टर्म्स ऑफ एनर्जी रहेगा इसको करने का। देखिए सॉल्यूशन मेरे पास, मैं कैसे कह सकता हूँ कि मैं एनर्जी वाला मेथड यहाँ अप्लाई करूँगा, बिकॉज velocity मुझे गिवन है। अब मेरे को क्या करना है, इस velocity को कंसीडर करते हुए वर्क डन निकालना है। तो हमें याद आ जाना चाहिए कि वर्क डन के दो फॉर्मूले हैं, फोर्स इंटू displacement और दूसरा change in kinetic energy. Velocities हैं तो kinetic energy का चेंज मेजर किया जा सकता है। तो जैसे हमसे पूछा गया है कि वर्क डन निकालना है मुझे, work done from x is equal to zero to x is equal to two metre, ठीक है। मैं यहाँ पे लिखूँगा यूजिंग, या सबसे पहले तो मैं वेलोसिटीज़ निकालूँगा। तो velocity at x is equal to zero, क्या velocity होगी बेटा, फॉर्मूले में आप x ज़ीरो डालिए। तो देखिए x ज़ीरो डालते ही ये टर्म ज़ीरो हो गई और ये सिर्फ बचा फोर, तो जो आपकी velocity आ जाएगी वो क्या आ जाएगी, four metre per second. Similarly velocity at x is equal to हमारा दूसरा displacement है फोर, वो क्या है टू आ जाएगा। तो यहाँ पे टू की जगह देखिए क्या करेंगे हम, वहाँ एक्सप्रेशन में टू पुट करेंगे। तो देखिए थ्री इंटू टू का square, three into four twelve, twelve plus four sixteen. तो ये मैंने वैल्यूज़ पुट कर ली सिक्सटीन मीटर पर सेकेंड, ये दो वेलोसिटीज़ आ गई। अब मैं यहाँ लिखूँगा यूजिंग Using work energy theorem, using work energy theorem. मुझे पता है वर्क डन होता है डेल्टा के चेंज इन kinetic energy, तो मैं यहाँ पे kinetic energy का चेंज करूँगा हाफ एम वी फाइनल का स्क्वायर माइनस वी इनिशियल का स्क्वायर। तो ये एक्स इज इक्वल टू वाला वी फाइनल कंसीडर किया जाएगा। अब मैं यहाँ पे ऐसे देखते हैं ऐसे हाफ मास है आपका 0.5 के जी जो कि हाफ के जी होता है, इंटू वी फाइनल है हमारा 16 का स्क्वायर और वी इनिशियल है हमारा 4 का स्क्वायर। इसे देखते ही हो गया वन बाय फोर और यहाँ पर 16 का स्क्वायर होता है 256 और माइनस का 16, तो ये basically one by four into two fifty six minus दो सौ चालीस हो गया, ठीक है, बस हाँ दो सौ चालीस हो गया। और ये फोर से करेंगे आप, फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर और जीरो, तो देखो बेटा सिक्सटी जूल, ठीक है, आई थिंक देखिए ऑप्शन नंबर बी। तो एक तरीका है कि आप डायरेक्टली देखिए क्वेश्चन में velocity है, वर्क पूछा गया है, तो कोशिश करिए WORK ENERGY थ्योरम लगाइए, क्योंकि देखिए स्केलर क्वांटिटी होती है, कम कैलकुलेशन करना पड़ता है एनर्जीज में, निकल जाता है सॉल्यूशन। अब अगर इसी क्वेश्चन को देखिए सेकेंडरी मेथड से करना होगा तो मैं थोड़ा वैल्यूज़ को याद रखता हूँ, आधी किलो है यहाँ पे। सेकेंडरी मेथड यानी सेकंड मेथड क्या है कि हम इसे जनरलाइज वर्क का कौन सा फॉर्मूला इस्तेमाल करें, फोर्स इनटू displacement. तो यहाँ पे अगर मैं लिखता हूँ work is equal to force into displacement मुझे चाहिए, तो फर्स्ट ऑफ ऑल मेरे को फोर्स निकालनी पड़ेगी। फोर्स में एम और ए दोनों चाहिए होता है बेटा, displacement तो है जीरो से टू। अब एक्सेलरेशन निकालना अगर हमारा मेन काम है तो एक्सेलरेशन होता है D V by D T. अब अगर मैं इस v के एक्सप्रेशन को देख के आप सोच रहे हैं कि डिफ्रेंशिएट कर लेंगे आसानी से, तो ये डायरेक्टली एज इट इज़ नहीं होगा। तो देखिए d v by D T को मैं ऐसे समझ सकता हूँ कि d v by D T क्या होगा, d v by d x into d x by d t, जो कि बन सकता है d v by d x और d x by d t तो velocity होता है। यानी इस एक्सप्रेशन में जो है एक्सेलरेशन आप इस तरीके से निकालेंगे। मैथमेटिक्स अगर आपकी अच्छी है तो आप इसे सिंपल चेन रूल में अपने आप भी कर सकते हैं, लेकिन जनरलाइज एक समझाने के लिए ये कंसेप्ट ज़्यादा ज़रूरी है। अब आप velocity को x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, बस आपको साथ में v और लिखना होगा। यानी आप जब v d v by d x करेंगे, यहाँ पे डी वी आपने मान लीजिए एक्सेलरेशन निकालनी है, तो एक्सेलरेशन निकालने के लिए पहले आप v d v by d x करिए, तो वो सिंपल होगा। यहाँ पे मैं पहले ये टर्म सॉल्व कर रहा हूँ, देखिए थ्री एक्स स्क्वायर को लिखेंगे थ्री इंटू टू और यहाँ पे एक्स, ठीक है, एक्स की पावर टू माइनस वन हो जाती है, तो यहाँ पे मैं थ्री ऐसे लिख रहा हूँ, ठीक है, थ्री इंटू टू एक्स की पावर टू माइनस वन वो वन हो गया। अब प्लस फोर जो है कांस्टेंट है तो उसका डिफरेंशिएशन जीरो, तो ये वाली टर्म तो हो गई। अब साथ में बेटा इसके साथ में आपको velocity लिखनी है। अब एक्सेलरेशन क्या हो गया, सिक्स एक्स और velocity की वो पूरी टर्म दोबारा उतार दीजिए, three x square plus four.
एक्सेलरेशन क्या होगी ओवरऑल, सिक्स थ्री जा एटीन और यहाँ पे x cube plus six four जा ट्वेंटी फोर एक्स, ठीक है। तो दोबारा देख लेते हैं एटीन एक्स क्यूब। अब ये आपका देखिए एक जनरलाइज एक्सप्रेशन आ गया। अब आप अगर वर्क डन कैलकुलेट कर रहे हैं तो आपको पहले फोर्स जो मैंने बताया था, तो फोर्स है आपका एम ए, एम आपको बताया था भाई हाफ है, एक्सेलरेशन आ गई आपकी eighteen x cube plus twenty four x, तो ये बेसिकली रिजल्ट बन गया नाइन एक्स क्यूब प्लस आपका ट्वेल्व एक्स, ठीक है। अब ये आपकी जो आ गई फोर्स का एक्सप्रेशन आ गया, तो वर्क निकालना है तो वर्क के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, देखो वेरिएबल फोर्स है तो आप दोबारा ऐसे लिखेंगे nine x cube plus twelve x और डी एक्स, और ये जाएगा जीरो से लेके, अ, टू तक। अब यहाँ पे देखिए ज़रा work done is equal to nine x की power four by four plus twelve x square by two, ये आ जाएगा इंटीग्रेशन करके। अब यहाँ पे work done is equal to zero से टू ही था तो मैं यहाँ पे वैल्यू डाल देता हूँ सीधा अपर लिमिट वाली, जीरो से टू था, नाइन इंटू टू की power four by four plus twelve into two की power two divided by two. तो यहाँ पे देखिए क्या क्या हो सकता है, पहले सॉल्व करते हैं। नाइन इंटू टू टू जा फोर, फोर फोर जा sixteen, sixteen by four, four होता है, प्लस ट्वेल्व, एक टू ये रहा बेटा, एक टू ये कट जाएगा, ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर, तो ये ट्वेंटी फोर आया। तो ये हो गया वर्क डन हो गया आपका नाइन फोर जा thirty six plus twenty four is equal to thirty joule, ठीक है। तो देखिए थर्टी जूल नहीं, स-, चौबीस और साठ जूल, तो जो कि पहले ही सॉल्यूशन हमारा सिक्सटी जूल था। तो आप देख सकते हैं, देखिए पहले हमने WORK ENERGY या वर्क kinetic ENERGY इस्तेमाल किया, दोबारा हमने वर्क का दूसरा फॉर्मूला इस्तेमाल किया और हमने अपने लॉजिक सही से रखे, यानी ऐसा नहीं है कि हम फॉर्मूला कोई यूज़ नहीं कर सकते। बस ध्यान रखना जब किसी क्वेश्चन को हम सेकेंडरी मेथड से सॉल्व करते हैं तो उसकी कंसिडरेशन पूरी होनी चाहिए। जैसे यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये था कि जब आप ये वाला मेथड, अ, जो है अप्लाई करेंगे तो थोड़ी कैलकुलेशन में उतनी प्रिकॉशन रखनी पड़ेगी, वेरस वो ज़्यादा आसान है। तो ए-, ज़रूरी नहीं है कि हमेशा जो है इसी फॉर्मूले से कोशिश करते रहें। इवन मैं कहूँगा ये तो गलत होगा क्योंकि यहाँ पे कैलकुलेशंस की बहुत, अ, जो है जैसे कहते हैं प्रिसीजन ज़्यादा ज़रूरी है। आपसे डिफ्रेंशिएशन में एक पावर का गलत हुआ आप सॉल्यूशन कभी भी नहीं निकाल पाएंगे। तो हमेशा कोशिश करें कि आपको जो मेथड परफेक्ट हो उसी से करें। मेरा प्रेफरेंस रहेगा कि आप इस तरह क्वेश्चन को इन मेथड से सॉल्व करें। ये आप सेकेंडरी मेथड जो आपसे फो-, वर्क का फॉर्मूला है फोर्स इंटू displacement उसे ना यूज़ करें, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अपना अगला सवाल।
तो हमारा ये जो है आज का क्वेश्चन लास्ट, इस क्वेश्चन में हम देख रहे हैं यहाँ पे ये एनसीईआरटी का क्वेश्चन है। देखिए ये एनसीईआरटी का जो कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी वाला पार्ट है उससे डायरेक्ट क्वेश्चन है। यहाँ से आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि एनसीईआरटी कितनी इंपॉर्टेंट है फॉर JEE MAIN एग्जामिनेशन या नीट एग्जामिनेशन। अब देखो यहाँ पे ब्लॉक है मास का जो पॉइंट ए से ड्रॉप किया गया, एक्सप्रेशन ऑफ kinetic energy बताना है जब ये पॉइंट बी पे रीच करता है। आपको सारी वैल्यूज गिवन है तो मैं यहीं से देखो डिस्कशन करूंगा। सबसे पहले पॉइंट ए से रिलीज किया है बेटा, इस पॉइंट पे क्या एनर्जी रही होगी इसकी, एम जी और पर्टिकुलर कितनी हाइट है वाई, ये टोटल एनर्जी है ई, ठीक है। अ, तो energy at point A, total energy at point A, ठीक है, उसे कैपिटल ई से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ। अब क्या है कि कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी ये कहते हैं कि अब कहीं पर भी ये होगा टोटल एनर्जी इतनी ही रहनी चाहिए। अब मान लीजिए बी पॉइंट पे आया, ठीक है, तो मैं सॉल्यूशन कुछ इस तरीके से लिखूंगा, energy at A is equal to M G Y, ठीक है, ये बेसिकली पोटेंशियल एनर्जी थी, kinetic energy यहाँ पे थी ही नहीं क्योंकि एक जगह पर रखा हुआ था, वो वहाँ से ड्रॉप किया। एनर्जी एट बी जो होगा अब वो दो पार्ट्स में, यानी आपके पास kinetic energy at B plus potential energy at B होना चाहिए। तो टोटल एनर्जी जो है कहीं पर भी, यानी आपको यहाँ पे जो यूजिंग कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी है, जो मैंने पॉइंट लिखा है using conservation of energy, energy हर जगह सेम रहनी चाहिए, टोटल एनर्जी की बात कर रहे हैं, हमें पता है कि E A is equal to E B होगा। तो ये एक्सप्रेशन हमने यहाँ लिख लिया। और अब हमसे पोटेंशियल एनर्जी एट बी पूछा है, तो दोबारा बेटा ये वाली हाइट देखिए, अगर ये टोटल वाई है, ये वाई नॉट है, तो ये वाई माइनस वाई नॉट नहीं होनी चाहिए। तो अगर मैं बी पॉइंट पे पोटेंशियल एनर्जी की बात करूं तो पहले इस दोनों टर्म की वजह से मैं यहाँ पे एम जी वाई लिख सकता हूँ। kinetic energy मुझसे पूछी गई है तो मैं इसको एज इट इज़ रहने देता हूँ, और पोटेंशियल एनर्जी जो है इस गैप में वो होगी M G Y minus Y naught. तो जो kinetic energy एट बी होगी, kinetic energy एट बी वो हो जाएगी M G Y minus M G Y minus Y naught. अब ये आपके ऊपर है कि आप इसे कैसे सॉल्व करते हैं, M G Y minus M G Y और प्लस का एम जी वाई नॉट, ठीक है। तो देखिए ये दोनों कट गए, तो kinetic energy एट बी क्या हो गया आपका एम जी वाई नॉट, तो ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। तो इसी तरीके से आप देख रहे हैं ये क्वेश्चन कितनी आसानी से सॉल्व हो गया। और ये मैंने आपको बताया एनसीईआरटी का कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी वाला वो जो टॉपिक है, इवन हर बुक में होता है, बट मैं एनसीईआरटी से इसे कोरिलेट कर रहा हूँ, ठीक है। आपने देखा कि किस तरीके से फंडामेंटल प्रिंसिपल्स को यूटिलाइज करके आप बहुत आसानी से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। होपफुली आपको समझ में आया होगा। अब मिलते हैं अपने नेक्स्ट पार्ट में।